हेलो दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत है आपका हमारे चैनल के नई वीडियो में। दोस्तों आज काफ़ी खूबसूरत हाउस प्लान का डिज़ाइन लेके आए हैं। इसमें आज अपन डिस्कस करेंगे नक्शे का पूरा डिटेल कैसा रहने वाला है, उसका फर्नीचर प्लान भी आपके साथ शेयर करने वाले हैं। सबसे पहले तो देखेंगे अभी प्लॉट का डायमेंशन क्या रहने वाला है और कैसा हमने उसमें क्या रिक्वायरमेंट लगने वाली है। तो दोस्तों जो प्लॉट का एरिया रहने वाला है 2531 फीट रहेगा, जिसमें हमने 1325 स्क्वायर फीट में डिज़ाइन किया हुआ है। जो साइजेस रहेंगी गाइस यहाँ पे देख सकते हैं 26 बाय इक्यावन फीट में जो अपना बिल्डिंग कवर्ड एरिया रहने वाला है, तो इस प्लॉट में हमने डिज़ाइन किया हुआ है। अगर अगर आपकी प्लॉट की साइज 25 फीट बाई 50 फीट है तो भी आप इस प्लान को यूज़ कर सकते हैं। तो एक फीट ज़्यादा रहने वाला है, मतलब 26 बाय इक्यावन फीट में डिज़ाइन किया हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं डायमेंशन कुछ इस तरह रहने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ईस्ट अपना फ्रंट रहने वाला है, उस तरफ रोड रहेगा। साउथ, नॉर्थ और वेस्ट की तरफ अदर ओनर प्रॉपर्टी है। तो अपना जो प्लॉट रहने वाला है जो हमने डिज़ाइन किया हुआ है उसमें चारों तरफ से वेंटिलेशन दे सकते हैं, क्योंकि चारों तरफ से अपने जगह मार्जिन छोड़ी हुई है। तो यहाँ पे कुछ रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन रहने वाली है जो कि मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइस इसमें रिक्वायरमेंट रहने वाली है, एक लिविंग हॉल चाहिए, किचन, पूजा घर, कॉमन टॉयलेट चाहिए। कॉमन मतलब जिसमें टॉयलेट बाथरूम अटैच रहता है वैसा चाहिए। एक गेस्ट रूम चाहिए जिसको एक अटैच टॉयलेट रहेगा। दो मास्टर बेडरूम, एक कॉमन बेडरूम और एक्सटर्नल अपनी सीढ़ियाँ रहनी चाहिए, मतलब रेंटर के हिसाब से डिज़ाइन किया हुआ होना चाहिए। तो इस तरह रिक्वायरमेंट रहने वाली है गाइस इसमें। तो टोटल अपना 4BHK का प्लान रहने वाला है। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल के नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको डेली हमारे चैनल पे एक नया हाउस डिज़ाइन का वीडियो देखने को मिलेगा। अगर आप भी घर बनवाने का सोच रहे हैं तो आपको हमारे चैनल पे काफ़ी सारे हाउस प्लान के डिज़ाइन के वीडियो मिलेंगे, तो आप वहाँ से आइडिया ले सकते हैं। अगर आपको भी कस्टमाइज प्लान बनाना है तो यहाँ पे हमारा नंबर दिया हुआ है, इस नंबर से आप संपर्क करके आपके लिए नक्शा बना सकते हैं। तो उसके कुछ चार्जेस लगने वाले हैं जो तो व्हाट्सअप करने के बाद आपको बता दिया जाएगा कि क्या चार्जेस लगने वाले हैं। तो पहले तो अपन लेआउट प्लान देख लेते हैं कैसा अपना लेआउट प्लान रहने वाला है। तो गाइस इस तरह हमने डिजाइन किया हुआ है 4BHK house plan. तो इसमें आप देख सकते हैं इसमें अभी डायमेंशन दिए नहीं है, फर्नीचर भी कुछ ऐड नहीं किया हुआ है, जो कि आप नेक्स्ट उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी समझ में आ सके। तो गाइस फ्रंट में आप देख सकते हैं 12 फीट का अपने फ्रंट की तरफ ओपन स्पेस छोड़ा हुआ है, देन 32 फीट 5 इंच चौड़ाई रहने वाली है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो ईस्ट की तरफ रहेगा और जो अपना नॉर्थ है उस तरफ यहाँ पे देखेंगे 3 फीट की हमने जगह छोड़ी हुई है वेंटिलेशन पर्पस के लिए। साउथ की तरफ भी अपने 2 फीट चेंज की जगह रहने वाली है, मतलब उस तरफ भी वेंटिलेशन दे सकते हैं। तो गाइस तो यहाँ पे आप 9 या 10 फीट का गेट दे सकते हैं, चाहे तो 2 गेट भी दे सकते हैं। तो यहाँ पे अपन को पार्किंग स्पेस मिल जाता है, यहाँ पे आपकी गाड़ी आराम से पार्क हो जाएगी। देन सीढ़ियाँ बाहर से डिजाइन किए हुए रेंटर के हिसाब से, यहाँ से अपना रेंटर ऊपर की मंजिल पे जा सकता है। और गाइस जैसे कि रिक्वायरमेंट थी गेस्ट रूम चाहिए था, तो गेस्ट रूम यहाँ पे उसका डोर देख सकते हैं। जैसे ही बरामदे पे पहुंच जाएंगे तो यहाँ पे गेस्ट रूम मिल जाता है।
तो दोस्तों वीडियो पूरा देखिए, उसके डायमेंशन भी हम आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो आपको समझ में आएंगे कि कौन सी रूम की साइज क्या रहने वाली है। तो यहाँ पे गेस्ट रूम रहेगा, वेंटिलेशन के लिए दो विंडो मिल जाती है। जो अटैच टॉयलेट रहने वाला है उसका डोर यहाँ पे डिजाइन किया हुआ है। देन गाइस मेन एंट्रेंस अपनी ईस्ट फेसिंग रहने वाली है। यहाँ पे छोटी सी लॉबी रहने वाली है गाइस। तो लॉबी से अंदर चले जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे तो बड़ा सा लिविंग हॉल मिल जाता है और यहाँ पे हमने एलईडी यूनिट का ऑप्शन दिया हुआ है। तो पूजा रूम रहने वाला गाइस, यहाँ पे पूजा रूम रहेगा और जो अपना लिविंग हॉल है उसी को ही कनेक्टेड किचन डिजाइन किया हुआ है। किचन यहाँ रहेगा, यहाँ पे यूटिलिटी स्पेस रहने वाला है। आप चाहे तो यहाँ पे भी एक डोर दे सकते हैं बाहर जाने के लिए। देन गाइस यहाँ पे जो लिविंग हॉल है, यहाँ पे क्लाइंट की रिक्वायरमेंट थी, यहाँ पे एक डोर उनको चाहिए था, तो इस तरह हमने यहाँ पे एक डोर दिया हुआ है। देन अपना यहाँ पे एक बेडरूम रहने वाला है। बेड तो यहाँ पे जो बेडरूम रहने वाला है उसको वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे एक विंडो देख सकते हैं। देन गाइस उसी के सामने अपने को एक मास्टर बेडरूम मिल जाता है। बेडरूम यहाँ पे आप देख सकते हो और यहाँ पे उसको एक अटैच टॉयलेट भी रहने वाला है। तो तीन फीट छः इंच का वाइट का यहाँ पे पैसेज मिल जाता है कॉमन टॉयलेट के लिए। तो गाइस यहाँ पे अपना कॉमन टॉयलेट रहने वाला है। देन अपना लेफ्ट साइड में एक मास्टर बेडरूम रहेगा। मास्टर बेडरूम को एक अटैच टॉयलेट रहने वाला है जो कि इक्यावन फीट से बाहर रहने वाला है। तो छब्बीस बाई इक्यावन में आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक रहने वाला है, मतलब जो टॉयलेट का पोर्शन है वो इक्यावन फीट के बाहर रहने वाला है, ठीक है। तो इस तरह 4BHK का डिजाइन रहने वाला है। अभी उसका डायमेंशन देख लेते हैं, फर्नीचर प्लान देखते हैं कैसा रहने वाला है। सो गाइस इस तरह फर्नीचर प्लान रहने वाला है। उससे पहले मैं शेड्यूल ऑफ ओपनिंग बता देता हूँ क्या क्या अपने शेड्यूल ऑफ ओपनिंग रहने वाले है, मतलब कौन से डोर की साइज क्या रखने वाले हैं, वेंटिलेशन की साइज क्या रखने वाले हैं। तो यहाँ पे शेड्यूल ऑफ ओपनिंग रहने वाला है गाइस। यहाँ पे जो मेन डोर दिया हुआ है, एमडी का मतलब मेन डोर रहेगा, चार फीट बाय सात फीट रहेगा। बीडी मतलब बेडरूम का डोर रहने वाला है, तीन फीट बाय सात फीट हमने लिया हुआ है। देन टीडी मतलब टॉयलेट का डोर, ढाई फीट बाय सात फीट का अपने यहाँ डोर की शेड्यूल ऑफ ओपनिंग अपन को मिल जाती है। देन गाइस जो विंडो डिजाइन की हुई है, विंडो की साइज रहने वाली है डब्ल्यू। यहाँ पे आप नोटेशन देख सकते हैं, जहाँ पे नोटेशन दिया हुआ है उसी साइज का अपन को यूज करना है। डब्ल्यू चार फीट बाय चार फीट रहेगा, डब्ल्यू वन अपना पाँच फीट बाय चार फीट रहेगा, डब्ल्यू टू की साइज रहेगी तीन फीट बाय चार फीट रहेगी। और वी मतलब वेंटिलेशन जो अपने टॉयलेट बाथरूम को देते हैं उसका वेंटिलेशन के लिए उसकी साइज रहेगी डेढ़ फीट बाय दो फीट। और गाइस जो अपनी सीढ़ियाँ रहने वाली है काफ़ी इंपॉर्टेंट, तो उसकी राइज और थ्रेड आप देख सकते हैं, राइजर, राइजर रहने वाली है साढ़े छः इंच की रहेगी और थ्रेड अपना रहने वाला है दस इंच का। एक्सटर्नल वॉल रहने वाली है नौ इंच की और इंटरनल वॉल हमने यूज़ की हुई है छः इंच की, तो आप देख सकते हैं इस तरह रहेगा। तो गाइस अभी आप डायमेंशन समझ लेते हैं कौन सी रूम की साइज क्या रहने वाली है। तो यहाँ पे देखेंगे तो पार्किंग रहने वाली है ग्यारह फीट नौ इंच बाई तेरह फीट नौ इंच की। यहाँ पे आपकी बड़ी से बड़ी गाड़ी आराम से पार्क हो जाएगी। आप चाहे तो दो फीट अपना स्लैब एक्सटेंड कर सकते हैं। देन यहाँ पे गेस्ट रूम, गेस्ट रूम रहेगा बारह फीट बाई बारह फीट का। यहाँ पे बेड रहने वाला है, यहाँ पे अलमीरी का प्रोविजन दिया हुआ है। तो उसका जो टॉयलेट अटैच रहने वाला था चार फीट छः इंच बाई सात फीट का रहेगा। और गाइस यहाँ पे मेन एंट्री से अपन देखेंगे तो लॉबी रहेगी, लॉबी रहेगी छः फीट तीन इंच बाई चार फीट छः इंच की। और उसके बाद यहाँ पे हमने पूजा रूम डिजाइन किया था, पाँच फीट बाई चार फीट का पूजा रूम रहेगा।
अपना लिविंग हॉल देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे चौदह फीट बाई चौदह फीट तीन इंच का रहेगा, काफ़ी बड़ा मिल जाता है। यहाँ पे आप सीटिंग देखेंगे तो यहाँ पे सोफा सेट मिल जाता है, एलईडी यूनिट का ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। और डाइनिंग के लिए यहाँ पे सिक्स सीटिंग डाइनिंग यहाँ पे हमने अरेंज किया हुआ है। किचन की साइज रहने वाली है सात फीट तीन इंच बाई दस फीट छः इंच की रहेगी। यहाँ से यहाँ तक दस फीट छः इंच रहेगा। यहाँ आप चाहे तो यहाँ पे डोर दे सकते हैं, नहीं तो ओपन किचन भी रख सकते हैं। यूटिलिटी स्पेस आप देखेंगे तो तीन फीट उसकी लंबाई रहने वाली है और चौड़ाई चार फीट छः इंच रहने वाली है। और गाइस आगे पहुंच जाएंगे तो तीन फीट छः इंच का वाइड अपने को पैसेज मिल जाता है। तो यहाँ पे जो बेडरूम डिज़ाइन किया था दस फीट बाई बारह फीट का रहेगा। यहाँ पे उसका डबल बेड देख सकते हैं, अलमीरा का प्रोविज़न यहाँ पे आप दे सकते हैं। देन उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं सेपरेट हमने अलमीरा का प्रोविज़न यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे रहने वाले चार फीट नौ इंच बाई डेढ़ फीट का अलमीरा का प्रोविज़न रहेगा। उसके बाद उसी के सामने का बेडरूम देख लेते हैं, मास्टर बेडरूम जिसे कहने वाले हैं, जिसको अटैच टॉयलेट रहेगा। तो दस फीट बाई बारह फीट का अपना मास्टर बेडरूम रहने वाला है, जिसको अटैच टॉयलेट था छः फीट छः इंच बाई पाँच फीट का। उस, उसके बाद यहाँ पे जो हमने अलमीरा डिज़ाइन किया था चार फीट नौ इंच बाई डेढ़ फीट का रहने वाला है। जो हमने कॉमन टॉयलेट डिज़ाइन किया था सात फीट बाई चार फीट का रहेगा। यहाँ पे उसका देख सकते हैं वॉश बेसिन रहेगा, उसका डोर यहाँ पे रहने वाला है। पैसेज अपना तीन फीट छः इंच वाइड का रहने वाला है, तो काफ़ी बड़ा स्पेस मिल जाता है पैसेज के लिए। यहाँ पे जो बेडरूम रहने वाला है दस फीट बाई बारह फीट का बेडरूम रहेगा। यहाँ पे बेड रहेगा, यहाँ पे अलमीरा का प्रोविज़न दिया हुआ है। उसके बाद जो अपने अटैच टॉयलेट रहने वाला था मास्टर बेडरूम के लिए छः फीट छः इंच बाई चार फीट का रहेगा। वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे इस तरह विंडो देख सकते हैं। और जो मास्टर बेडरूम था जो लेफ्ट साइड का, उसका वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे भी विंडो मिल जाती है। तो दोस्तों इस तरह हमने डिज़ाइन किया था छब्बीस फीट बाई इक्यावन फीट में 4BHK का House Plan, पच्चीस पच्चीस फीट बाई पचास फीट में भी आप इसे डिज़ाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये नक्शा आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर करिए ताकि वो भी इस हाउस डिज़ाइन का लाभ ले सके। तो thank you for watching guys.